Welcome to GK funda 24x7. आज है 2 जनवरी 2023 और आज हम जानेंगे भारत और विश्व से संबंधित 2 जनवरी 2023 करंट अफेयर्स के सवाल और जवाब हिंदी में समझाए गए हैं। सभी करंट अफेयर्स प्रश्नोत्तरी आने वाली SSC, UPSC, bank, railway, clerk, PO परीक्षाओं के लिए सहायक होंगी। 2 जनवरी 2023 करंट अफेयर्स के बारे में यदि आपका प्रश्न है तो कृपया कमेंट के जरिए हम तक पहुंचाएं। आज के प्रश्नोत्तरी PDF link डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न एक, नेशनल साइंस फिक्शन डे हर वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए दो जनवरी, बी तीन जनवरी, सी छह जनवरी, डी आठ जनवरी। सही उत्तर है ऑप्शन ए दो जनवरी। दो जनवरी 1920 को प्रसिद्ध विज्ञान कथा लेखक आइजैक असिमोव का जन्म हुआ था। वे एक अमेरिकी लेखक और बोस्टन विश्वविद्यालय के जैव रसायन के प्रोफेसर थे। यह दिन उनकी याद दिलाता है। प्रश्न दो, किसने RAILWAY बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण किया? ऑप्शन है A Keshav Kumar Lahoti, B Anil Kumar Lahoti, C Vishal Kumar Lahoti, D Sushil Kumar Lahoti. सही उत्तर है option B Anil Kumar Lahoti. Railway board में सदस्य अवसंरचना अनिल कुमार लाहोटी ने आज RAILWAY बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ का पदभार ग्रहण किया। प्रश्न तीन, भारतीय वायुसेना की पश्चिमी वायु कमान का कार्यभार हाल ही में किन्होंने ग्रहण कर लिया? ऑप्शन है A Suresh Mohan Sinha, B Pankaj Mohan Sinha, C Anil Mohan Sinha, D Sarthak Mohan Sinha. सही उत्तर है option B Pankaj Mohan Sinha. Air marshal Pankaj Mohan Sinha ने नववर्ष के पहले दिन रविवार को भारतीय वायुसेना की पश्चिमी वायु कमान का कार्यभार ग्रहण कर लिया। प्रश्न चार, आईएससी का 108वां वार्षिक सत्र नागपुर में किस विश्वविद्यालय में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है A Sant Gadge Baba Amravati university, B Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur विश्वविद्यालय, सी गोंडवाना विश्वविद्यालय, डी सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय। सही उत्तर है ऑप्शन बी राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 जनवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस आईएससी को संबोधित करेंगे। आईएससी का 108वां वार्षिक सत्र राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में आयोजित किया जाएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही हर रोज GK एंड करंट अफेयर्स जानने के लिए gk funda 24x7 YouTube channel को सब्सक्राइब करें और दुनिया के बड़े खबरों से अपडेट रहें।
मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक आपसे विदा लेने के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद।